प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूक्रेन संकट पर सोमवार शाम को एक और हाई लेवल बैठक की और इस बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, हरदीप पुरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया, वीके सिंह, किरेन रिजिजू और विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला समेत कई अधिकारी मौजूद रहे। बैठक में यूक्रेन से भारतीयों को निकालने की रणनीति पर चर्चा हुई, जिसके तहत सरकार के चार मंत्री यूक्रेन के पड़ोसी देशों में जाएंगे। इसके तहत वीके सिंह पोलैंड, किरेन रिजिजू स्लोवाकिया, हरदीप पुरी हंगरी, जबकि ज्योतिरादित्य सिंधिया रोमानिया और मोल्दोवा जाएंगे। फिर ये मंत्री यूक्रेन में फंसे भारतीय लोगों से बातचीत और उनको निकालने के प्रबंध कराएंगे। इतना ही नहीं, भारत अपने पड़ोसी और विकासशील देशों की मदद भी करेगा और उनके लोगों को भी उनके देश पहुंचाएगा। सूत्रों के मुताबिक इनको भारत का विशेष दूत बनाकर भेजा जाएगा। यूक्रेन का हाई हवाई क्षेत्र बंद होने की वजह से भारत वहां फंसे अपने नागरिकों को रोमानिया, हंगरी, पोलैंड और स्लोवाकिया से लगी यूक्रेन की सीमा चौकियों से के जरिए वहां से बाहर निकाल रहा है। और इतना ही नहीं, यूक्रेन और रूस के बीच जारी जंग में भले ही भारत ने किसी का भी पक्ष नहीं लिया है, लेकिन उसने मानवीय आधार पर बड़ा दखल देने का फैसला लिया है। PM Modi ने यूक्रेन को मानवीय मदद भेजने का फैसला लिया है, जिसके जरिए भारत यूक्रेन को खाना, पानी और दवाएं समेत कई जरूरी सामान मुहैया करवाएगा।
My government has also decided to provide urgent relief supplies, including medicines, and these are being dispatched.